સુરત શહેરમાં જૈન સંપ્રદાયના આચાર્ય શ્રી મહાશ્રમણજીનું ભવ્ય રેલી થકી આગમન થયું. ભગવાન મહાવીર યુનિવર્સિટીના પ્રાંગણમાં હજારોની સંખ્યામાં સમાજના લોકો દ્વારા આચાર્યશ્રીનું ભવ્ય સ્વાગત કરવામાં આવ્યું હતું. नमस्कार, आज हम मौजूद हैं भगवान महावीर के प्रांगण में, जहां आचार्य श्री जे महाश्रमण जी हमारे साथ हमारे साथ आज जो सूरत शहर में विहार करके आज यहाँ पे मौजूद हुए, अपने दर्शन दिए हैं अपने भक्तों को। गुरु महाराज जी आज आचार्य श्री यहाँ पे मौजूद हैं, क्या कहेंगे? आज आपके प्रांगण में उनके शुभ कदम पड़े हैं, क्या कहेंगे?
हमारा परम सौभाग्य है, जन्म सफल जिनके कदम पड़ने से हो जाते हैं, ऐसे भगवान आचार्य महाश्रमण जी का छः दिवसीय प्रवास यहाँ पर भगवान महावीर विश्वविद्यालय के प्रांगण में हुआ है। पूरा परिवार, पूरा विश्वविद्यालय परिवार, स्टूडेंट, स्टाफ, प्रोफेसर, डायरेक्टर पलके बिछाए बैठे हैं गुरुदेव के दर्शन के लिए। और आपने देखा हजारों हजारों लोग किस तरह से रैली में उनके साथ, उनके स्वागत के लिए उनके साथ चल रहे थे। और अभी-अभी कुछ समय पूर्व उनका यहाँ पर आगमन हुआ है और पूरा परिवार उनका स्वागत करता है। और उनका आगमन विश्वविद्यालय के लिए, स्टूडेंट्स के लिए और पूरे सूरत के लिए मंगलकारी हो और धर्म पर भावना बढ़े, ऐसी हमारी मंगल कामना है। उनके सानिध्य में आगामी 27 तारीख को हमारे विश्वविद्यालय का वार्षिक कन्वोकेशन होने जा रहा है, जिसमें लगभग 1000 विद्यार्थी यहाँ पर डिग्री लेंगे। उसके अलावा लगभग 15 से 20 हज़ार विद्यार्थी नशा मुक्त जीवन जीने के लिए संकल्पित होंगे और आचार्य श्री से, गुरुदेव से, भगवान से ये आशीर्वाद प्राप्त करेंगे कि उनके जीवन में कभी किसी तरह का नशे का प्रलोभन आए भी तो भी वो उससे दूर रखें। तो हम सब परिवार सहित और अपने विश्वविद्यालय के स्टाफ और स्टूडेंट की तरफ से उनका स्वागत करते हैं और मंगल कामना करते हैं।
आज भगवान महावीर यूनिवर्सिटी जो विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा शिक्षा केंद्र है, तो जब ज्ञान देने वाले आचार्य श्री जब ज्ञान देंगे तो कितना प्रभाव पड़ता है विद्यार्थियों पर?
विद्यार्थियों पर प्रभाव बहुत पड़ेगा। जो भूल चुके हैं धर्म ध्यान लोग, वो उनको देखकर उनके सानिध्य में रह के ये सीखेंगे कैसे हम धर्म की तरफ ध्यान दे सकें, धर्म में परिवर्तन कर सकें और बच्चों में जो नहीं है ये धर्म के प्रति, वो इसमें अपने गुरु श्री के चरणों में रह के उनमें आएगी।
जी ये आज जो रैली हुई थी उसके अंदर काफ़ी हज़ारों की संख्या में जो है आज समाज के सभी लोग अपना एकता का जो प्रदर्शन है वो दिखाया गया था। ये ज्ञान समाज के लिए जो वो देने वाले हैं, कितना महत्व हो जाता है?
गुरुदेव के यहाँ पर आगमन के लिए लोग यहाँ पर बहुत प्यास प्यासे थे और आज गुरुदेव के यहाँ पधारने से उनकी प्यास वो तृप्त हो गए हैं और गुरुदेव के वचन सुन के और गुरुदेव का प्रवचन सुन के लोग धन्य होंगे। गुरुदेव जहाँ भी जा रहे हैं नैतिकता, सद्भावना और नशा मुक्ति का संदेश दे रहे हैं। हर हमारी अणुव्रत यात्रा चल रही है। गुरुदेव ये संदेश पूरे दक्षिण गुजरात से पधारते हुए मुंबई की तरफ जाएंगे और ये संदेश देते हुए और सभी को एक भावना देते हुए गुरुदेव का ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर दक्षिण गुजरात वाले लाभ लें, मैं यही सबसे कामना करूँगा।
तो जैसे हमने बात की किस तरह से यहाँ भगवान महावीर जो प्रांगण है वहाँ पे किस तरह से लोगों ने अपना जो ज्ञान है, आचार्य श्री जो है उनसे ज्ञान लेने वाले हैं, किस तरह का ज्ञान ये कितना महत्व होता है। समाज जब एकता अपना प्रदर्शन करती है, जब समाज के लोग एक साथ रह के और जो आने वाली युवा पीढ़ी है वो भी इस समाज में अपना योगदान दे, उसके लिए आप क्या कहें?
ठीक है बहन, ये क्या है कि एक कॉलेज ही अपने आप में एक ज्ञानशाला है और आचार्य जी का सानिध्य हमें जो मिला है ये ज्ञान को बढ़ाने वाला रहेगा। पूरे पूरे शहर में जो है, वैसे तो पूरी पूरे देश में, पूरी दुनिया में सबसे अच्छा प्रो, प्रोग्राम है ये भगवान महावीर का और आचार्य श्री का, और सबसे आचार्य श्री का हमें सानिध्य मिला और हम इसके लिए धन्य हो गए, पूरा शहर धन्य हो गया, पूरा सिटी धन्य हो गया।
गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरु की महिमा है वो वास्तव में असीम है। भगवान का दर्शन कराने वाले भी गुरु एक माध्यम होते हैं। यहाँ हमारे गुरु जी पधारे हैं तो पब्लिक में बहुत जोश और उत्साह है। तो आज भी आपने देखा रैली में कितनी पब्लिक जुनून थी और हम एक्सेप्टेशन कर रहे हैं कि काफ़ी आज भी प्रवचन में कम से कम पच्चीस हज़ार पब्लिक होने की शक्यता है। और कल गुरुदेव का जो तपस्या के द्वारा स्वागत होने वाला है, गुरु का सच्चे धार्मिक गुरु का स्वागत होता है तपस्या के द्वारा, और वो सूरत ने एक रिकॉर्ड किया है जो सूरत में ही वापस टूटेगा। 1111 से अधिक वर्षित तप तपस्वियों का गुरुदेव सम्मान, गुरुदेव के द्वारा सम्मान है। उनका गुरुदेव का सम्मान तपस्वी 1111 अपने गुरुदेव को इक्षुरस बहरा के करेंगे। तो अक्षय तृतीया के दिन 23 अप्रैल को लगभग हमारी उम्मीद है कम से कम चालीस हज़ार से ज़्यादा पब्लिक होने की उम्मीद है। और हमने सारी व्यवस्थाएं, सारा बहुत ही अच्छे सुंदर ढंग से की है और हमारा ये कल्पना है कि हम 40 सोचने पर 50 भी हो जावे तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। और सूरत में इसकी एक पूरी गूंज है कि सूरत में गुरुजी आ रहे हैं तो आम पब्लिक, जैन ही नहीं, आम पब्लिक में इसकी गूंज है। तो मैं सभी संप्रदायवाद को छोड़ के गुरुजी जो ज्ञान देते हैं आम पब्लिक को कैसे मानव जीवन में इंसान कैसे बनना चाहिए, हमारे गुरुजी सब वो सिखाते हैं। नैतिकता, नशा मुक्ति और सद्भावना का जो प्रेरणा देते हैं, उसके लिए हमारे को उम्मीद है कि अदर संप्रदाय के भी जो जैन नहीं पर अदर जो संप्रदाय नहीं पर काफ़ी लोग गुरुजी का प्रवचन सुनने के लिए हजारों की तादाद में आने वाला है। ओम अरहम।
जी जी, किस तरह से सूरत शहर एक तपस्वियों की नगरी है, दानवीरों की नगरी है, जब ऐसे गुरु यहाँ पे पधारते हैं तो और ये उत्साह कितना बढ़ जाता है?
देखिए, कहा जाता है ना कि चरण मंदिर तक ले जाते हैं और आचरण भगवान तक ले जाता है। और हमारे यहाँ तो इतना परम सौभाग्य है कि गुरुदेव के चरण भी पड़े हैं और उनके आचरण से यहाँ जो भगवान महावीर यूनिवर्सिटी के अट्ठारह हज़ार बच्चे हैं, उनके आचरण को देखकर ही उनमें सकारात्मक परिवर्तन आने वाले हैं। और कहा जाता है ना, इस दुनिया का सबसे मुश्किल काम है किसी के विचारों को बदलना। तो आचार्य भगवान का यहाँ पर पदार्पण हुआ है और निश्चित रूप से सभी के, सभी स्टूडेंट्स के और जितनी भी यहाँ सूरत से और बाहर से भी जितने लोग आए हुए हैं, सबके विचारों में क्रांतिकारी सकारात्मक परिवर्तन आने ही वाला है। और यही हमारा उम्मीद भी है और विश्वास है और परम सौभाग्य की अनुभूति हमें हो रही है, आनंद की अनुभूति हो रही है। जय जिनेंद्र।
जी, क्या कहेंगे एक महिला के तौर से जब एक गुरु होती है, सबसे पहले एक गुरु हमारे जीवन में एक दर्जा दिया, फिर ये गुरु आते हैं, तो क्या कहेंगे किस तरह से शिक्षा विद्यार्थियों को कितनी लेनी?
मेरा ये मानना है कि माँ तो अपने घर के लिए देती है बच्चों को संस्कार वगैरह, मगर ये गुरुजी के रह के पता चलता है कि कितना सरल जीवन में भी रह के बच्चे तप कर सकते हैं और इतने महापुरुष का चरण पड़े हैं तो भगवान एक एक बच्चा एक एक इतने उत्साहित है कि जैसा काम सौंपा जाए वैसे बहुत लगन से कर रहे हैं। जहाँ जैसे उनको दिया हुआ है, सारे हमारे कर्मचारी हैं, सारे सब बहुत ही लगन से काम महाश्रमण जी के उसमें स्वागत में लगे हुए हैं।
जी, क्या कहेंगे कल तपस जितने भी तपस्वी हैं उनके द्वारा स्वागत होगा, उनके द्वारा जो कार्यक्रम है वो आगे बढ़ाया जाएगा।
देखिए, अद्भुत, अविस्मरणीय, अतुलनीय, इनक्रेडिबल ज्ञान के मंदिर में ज्ञान के महासागर का पदार्पण हुआ है। निश्चित रूप से इस कार्यक्रम के माध्यम से पूरी दुनिया को एक नया आलोक मिलने वाला है। ये न केवल जैन धर्म का कार्यक्रम है, ये मानवता के मसीहा का सूरत आगमन है और यहाँ से जो तपस्या और ज्ञान की जो गंगा बहेगी पूरे विश्व को आलोकित करने वाली है।
जी, आप क्या कहेंगे किस तरह से ये जो कार्यक्रम होते हैं, धर्म के, के जो कार्यक्रम होते हैं, कितना कितना महत्व हो जाता है?
देखिए, 2003 में जब आचार्य श्री महाश्रमण जी युवाचार्य के रूप में पधारे थे और अभी आचार्य श्री के पधारे, आज आपने देखा होगा शहर के सारे रास्ते भगवान महावीर विद्यालय की ओर जा रहे थे। ऐसा लग रहा था मानव समंदर उमड़ पड़ा है, श्रद्धा का सैलाब उमड़ रहा था बस चारों तरफ। अभी ये जो चार तारीख तक सूरत में जो आध्यात्मिक की गंगा बहनी है, अपने आप में अद्वितीय रहनी है। इतने कहना मेरा।
आज रैली में कितने इतने लोग, हज़ारों की संख्या में लोग जुड़े, सभी धर्म के लोग जुड़े, क्या कहेंगे?
रैली आज सुबह गुरुदेव का विहार पर्वत पाटिया से साढ़े पौने सात बजे प्रारंभ हुआ, साढ़े नौ यहाँ पहुँचे। लगभग चालीस से पचास हज़ार व्यक्तियों ने रास्ते में दर्शन किए और रैली में उपस्थित रहे। कहते हैं जब पुण्य का उदय होता है तब ऐसे गुरुओं के प्रांगण पवित्र होते हैं। आज भगवान महावीर यूनिवर्सिटी का प्रांगण जहाँ अठारह हज़ार बच्चे सभी जातियों के पढ़ते हैं, यह प्रांगण आज पवित्र हो गया। गुरुदेव का जो आयाम है नैतिकता, सद, सद्भावना और नशा मुक्ति, यह मुख्य आयाम है। तेरापंथ कोई विशेष धर्म संप्रदाय नहीं है, ये सभी धर्मों का एक है। इसमें सभी के लिए समभाव है, अनुव्रत कोई भी आदमी, छोटे से छोटा आदमी भी मना सकता है। तो ऐसे गुरु यहाँ पधारे हैं तो हम सोचते हैं आज ये प्रांगण धन्य हो गया। धन्यवाद।
जी, तेरह महीने की तपस्वी होती है जब वो अ, करते हैं, उसके बाद जो कार्यक्रम होता है, कल सूरत में रिकॉर्ड ब्रेक होगा, क्या कहेंगे?
जो अपने तपस्वियों का जो तेरह महीने का जो तपस्वी करके जो उनका पारणा होगा, उसमें तपस्वियों का आ, मतलब गुरुदेव के हाथों से होगा। और भगवान ही है समझो, ये भगवान के स्वरूप में पधारे हुए हैं, गुरु है, पर सबके लिए इनके लिए संभाव रखते हैं, अहिंसा प्रेमी है और सबको आ, बस ये सूरत पूरा आ, अपने आप में बहुत बहुत विशेषता का दिन है कल के सबके पारणे होंगे और 1100 से ऊपर का पारना है तो बहुत बहुत धन्य हो जाएगा ये धरा।
जी, आपका नाम?
हमारे सूरतवासी का बहुत बहुत नसीब तकदीर तेज है। गुरुदेव यहाँ पे आखा तीज का पारना कराने के लिए इधर पधारे हैं। बहुत बहुत सबको धन्यवाद है, बहुत बहुत शुभकामना होगी, सबको पारना अच्छी तरह से हो जाएगा और जो भी पीछे से भी जो, जो धार रहे उसका भी अच्छा पार करेगा।
खूब खूब तपस्वियों का अनुमोदना।
और गुरुदेव हमारा गुजरात है या बम्बई में बीच में ही रह गए, एक साल के बाद तक जो पारना धारे जो सब एक साथ में हो जाएगा।